दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Yogesh E-learning YouTube चैनल पर। बात करेंगे एडेड जूनियर 2021 शिक्षक भर्ती को लेकर के, जो कि अठारह सौ पंचानवे पदों पर निकाली गई थी। इसके अलावा TGT PGT नई भर्ती का भी विज्ञापन जारी किया गया है। lt grade को लेकर के भी बड़ी अपडेट है। इसके अलावा UPSSSC PET 2023 को लेकर के भी महत्वपूर्ण दिशा निर्देश को कवर करने वाले हैं। तो जो भी छात्र चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले, सही और सटीक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं UPSSSC PET 2023 की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। ये बुक लेटेस्ट परीक्षा पैटर्न पर डिजाइन की गई है 1 अगस्त 2023 के नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग, जिसमें आपको पूरा पाठ्यक्रम सहित 2200 से ज़्यादा बहुविकल्पी प्रश्न और 6 सॉल्व पेपर भी देखने को मिल जाते हैं। ये बुक काफ़ी अच्छी इसलिए भी रहने वाली है क्योंकि इसमें हर एक क्वेश्चन को विस्तृत तरीके से एक्सप्लेन किया गया है और बाद में उसका यहाँ पर आंसर की वगैरह भी दे दी गई है। अगर आप इस बुक को परचेस करना चाहते हैं तो इस बुक की डायरेक्ट लिंक आपको नीचे DESCRIPTION बॉक्स में मिल जाएगी या फिर ऑफलाइन भी परचेस कर सकते हैं। इनके साथ इनके अलग-अलग PRACTISE SET भी आते हैं, इसे परचेस करके अपनी तैयारी और भी इंप्रूव कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती 2021 को लेकर। इसको लेकर के आपको यहां पर देखने को मिलेगा कि सीएम योगी जी को ये पत्र आज की डेट में प्रेषित किया गया है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इस भर्ती का विज्ञापन तो जारी हो गया था, एग्जाम भी हुआ, लेकिन इसमें इतनी ज़्यादा विसंगतियां देखने को मिली थी कि ये भर्ती अभी भी आगे नहीं बढ़ रही है। सब्जेक्ट आपको देखने को मिलेगा कि परिणाम रद्द करके समस्त खाली पदों को जोड़ते हुए इस परीक्षा को पुनः करवाने के संबंध में और इस भर्ती को आगे बढ़वाने के संबंध में। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पीएनपी कार्यालय से 2021 में अठारह सौ पंचानवे पदों पर इस भर्ती का विज्ञापन तो जारी हुआ, एग्जाम भी हुआ, लेकिन उसके बाद आगे की चीज़ें पूरी तरीके से इसमें ठप पड़ी हैं। परिणाम भी आया तो उसको लेकर के भी यहाँ पर कई प्रकार की विसंगतियां देखने को मिली थी। हाईकोर्ट में भी ये भर्ती गई, लेकिन फिर भी अभी तक निस्तारित नहीं हुई। इसी को लेकर के ये आपको, अ, जो है इन्वेलप के अंदर ये, अ, जो है लेटर देखने को मिल जाता है शीतला प्रसाद ओझा जी के द्वारा, प्रतियोगी छात्र प्रतिनिधिमंडल उत्तर प्रदेश प्रयागराज के द्वारा। इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर जो है dsssb भर्ती को लेकर, तो dsssb की ओर से नई शिक्षक भर्ती, इसके अलावा, अ, जो है नॉन टीचिंग की पोस्ट पर भी इसमें कई प्रकार की भर्तियों का विज्ञापन जारी कर दिया गया है। ऑनलाइन आवेदन की डेट इसमें 17 अगस्त रहने वाली है, अंतिम तिथि यहाँ पर 15 सितंबर रहने वाली है। इसमें अगर हम यहाँ पर बात करें पोस्ट को लेकर के, तो सबसे पहले आपको म्यूजिक टीचर की यहाँ पर जो भ-, अ, भर्ती है ये देखने को मिलती है। बत्तीस बटे, अ, जो है तेईस आपको इसका, अ, जो है पोस्ट कोड वगैरह देखने को मिल जाता है। ओवरऑल 182 पदों पर यह भर्ती है। इसके अलावा अगर हम बात करें टीजीटी स्पेशल एजुकेटर की, तो इसमें 581 पद, साथ ही यहाँ पर कई प्रकार के नॉन टीचिंग के भी आपको यहाँ पर जो पोस्ट हैं ये देखने को मिल जाती हैं। लेबोरेटरी असिस्टेंट की, इसके अलावा यहाँ पर, अ, जो है असिस्टेंट की, अ, जो है टेक्नीशियन हो गई, इस प्रकार की बहुत सारी इसमें, अ, यहाँ पर पोस्ट देखने को मिलती है। इसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें पीजीटी को लेकर के, तो PGT agriculture male, PGT graphics, PGT Sanskrit male female, इस प्रकार की कुछ आपको भर्तियां PGT English, PGT computer science, TGT, तो इस प्रकार की ये भर्तियों का विज्ञापन जारी कर दिया गया है। ओवरऑल बात करें तो 1841 पदों पर यह भर्ती है। हाँ देखिए, एक इसमें जो है लोचा था एज लिमिट को लेकर के, तो एज लिमिट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर टीजीटी के लिए जो है मैक्सिमम जो यहाँ पर रखा गया है वो 32 ईयर और पीजीटी के लिए 36 ईयर रखा गया है। इसी को लेकर के कई दफ़ा गैजेट भी जारी हुआ था, जिसके संबंध में मैंने आपको स्पष्ट जानकारी भी दी थी। तो वही हाल यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। इसके अलावा अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो पूरे डॉक्यूमेंट आप अपने रेडी कर लें। 17 अगस्त से इसके लिए ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये हो जाती है यहाँ पर जो है डी ट्रिपल एस बी की कई भर्तियों को लेकर के। नॉन टीचिंग का भी आप इसमें देख सकते हैं, बहुत सारी इसमें आपको भर्तियाँ देखने को मिल जाती हैं। ये पूरा पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल या फिर अलग-अलग ग्रुप में भी आपको देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें lt grade को लेकर के, आज कुछ जानकारियाँ भी थी। देखने को मिलता है कि lt grade शिक्षक भर्ती के लिए लोक सेवा आयोग पर दबाव भी यहाँ पर जो है बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब तक इन पर जो है दबाव नहीं यहाँ पर बढ़ेगा तब तक इसका विज्ञापन नहीं जारी होगा। ये लोग आसानी से विज्ञापन नहीं जारी करेंगे, भले ही यहाँ पर जो है 2-4 साल नहीं 10 साल से भी अगर इनके पास रिक्त पद जो है मौजूद रहे फिर भी विज्ञापन ऐसे नहीं जारी होता। मैंने आपको पहले भी यहाँ पर बताया था कि 2020 में भी एक बार यूपीपीएससी को इक्यासी सौ छाछठ पदों का अधियाचन सिर्फ और सिर्फ lt grade सहायक अध्यापक के लिए प्राप्त हुए थे, लेकिन आप जानते ही हैं कि ये आ गया 2023 और 3 साल बाद भी यहाँ पर विज्ञापन नहीं जारी हो सका। वही हाल अभी यहाँ पर फिर भी है। 6000 से ज़्यादा पदों का यहाँ पर अधियाचन यूपीपीएससी के पास है, लेकिन हाल वही है कि जब तक आप लोग इसको लेकर के यहाँ पर डट करके जो है जो है प्रयास नहीं करेंगे तब तक ये विज्ञापन जारी होने से रहा। इसके बाद यूपी ट्रिपल एस सी की अगर हम बात करें तो यूपी ट्रिपल एस सी पेट का जैसा कि आप सभी जानते हैं कि विज्ञापन जारी कर दिया गया है। तो इसमें अगर हम बात करें फोटो और सिग्नेचर को लेकर के, देखिए ये एक ऐसा जो है मोड होता है जिसमें बहुत सारे छात्रों का फॉर्म रिजेक्ट होता है। तो इसके लिए आप अच्छे से जो है रिसेंट की ही फोटो लगाएं और सिग्नेचर Hindi और अंग्रेजी दोनों में करें। Thank you so much.